दोस्तों, आजकल भक्तों को नया काम मिल गया है। जिन लोगों के पास कोई काम नहीं है, उन्हें जमीन के अंदर क्या छुपा हुआ है क्या नहीं, ये खोजने का काम मिल गया है। हाल ही में धरती के सात अजूबों में शुमार आगरा के ताजमहल के बंद कमरों को खोलने की याचिका को हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है। मामले पर हाईकोर्ट ने याचिकाकर्ता को फटकार भी लगाई है। कोर्ट ने कहा है कि ताजमहल के बारे में रिसर्च करने के बाद ही याचिका डालें। कोर्ट ने याचिका डालने वाले अयोध्या बीजेपी नेता से कहा है कि पीआईएल का मजाक ना बनाएं, पहले पढ़ लिख लें ताजमहल कब और किसने बनवाया। दोस्तों, लॉजिक और बीजेपी नेता के बीच 36 का आंकड़ा है। ताजमहल के पीछे पड़े भक्तों और बीजेपी नेताओं को वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार ने जबरदस्त तरीके से धो दिया। रवीश कुमार ने बीजेपी नेताओं और भक्तों की ऐसी क्लास लगाई है कि बेचारे भाजपा नेता और भक्त अब कुछ बोलने लायक ही नहीं है। बीजेपी नेताओं को धोते हुए रवीश कुमार अपनी फेसबुक पोस्ट पर लिखते हैं, हर भारतीय को शक हो गया है कि जमीन के नीचे कुछ है। शक की इस बीमारी को होने से कोई नहीं रोक सकता। इसके लिए कोई टीका नहीं है और कोई मास्क भी नहीं है। जिन लोगों को शक नहीं हुआ है उन्हें गोदी मीडिया देखकर यकीन हो गया है कि जमीन के नीचे कुछ तो है। जिनके पास कुछ काम नहीं है उन्हें भी जमीन के नीचे कुछ खोजने का काम मिल गया है। लोग उत्खनन के लिए इतने उत्साहित हैं कि कहीं भी खोद डालना चाहते हैं। खोदने के लिए याचिका दायर कर देते हैं, बयान दे डालते हैं। उन्हें कोई यकीन नहीं दिला सकता कि जमीन के नीचे कुछ नहीं है। ऐसा करना गलत भी होगा। हर भारतीय जानता है कि जमीन के नीचे कुछ ना कुछ होता ही है। जरा सी खरोच पर गुटखा का पैकेट निकल आता है, फ्रूटी का पैकेट दबा मिलता है और प्लास्टिक की पन्नी मिट्टी में धस मिलती है। पुरानी डायरी, किताब का कवर, बेल्ट का टुकड़ा, शैम्पू का ढक्कन, जमीन की खुदाई से कितना कुछ निकल आता है। इन सभी को झाड़ने के बाद ही मिट्टी अलग होती है। पड़ोसी की नजर से बचाकर फेंके सारे जमीन के कच पांच पड़ोसी की नजर से बचाकर फेंके सारे कचरे जमीन के नीचे ही तो धसे हैं। अगर कोई भारतीय इसे खोद निकालना चाहता है तो उसे प्रोत्साहित करना चाहिए। खुदाई शुरू होते ही इतनी सारी चीजें मिलने लग जाती हैं कि लोगों को लगता है कि जमीन के नीचे कुछ है, इसलिए वो हर जगह की खुदाई करना चाहते हैं जहां उन्हें लगता है कि जमीन के नीचे कुछ है। अगर आपको लगता है कि किसी की इमारत के नीचे कुछ है तो आप गलत नहीं हैं। जब इतने सारे लोग गलत नहीं हैं तो आप कैसे गलत हो सकते हैं? आपको जब भी गलत लगे तब समझ जाइए कि आप सही हैं। आप किसी का घर खोल कर देख सकते हैं, उसके घर के नीचे खुदाई कर सकते हैं, जब तक फ्रूटी का पैकेट और गुटखे की पन्नी नहीं मिल जाए। मोहल्ला का मोहल्ला खोद डालना है। अगर किसी को शक हो जाए कि आपके घर के नीचे कुछ है तो अपना घर भी खोद लेने दीजिए। इस तरह विशाल भूखंड की खुदाई हो जाएगी। जमीन के नीचे जो भी होगा एक ही बार में बाहर आ जाएगा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कुछ नहीं मिलेगा। प्लास्टिक का टूथब्रश या फिर किसी की चप्पल का टुकड़ा तो मिल ही जाएगा। इसलिए खुदाई की मांग बेकार नहीं है। इस देश में जब किसी की भी जमीन पर कब्जा हो सकता है, किसी के घर को ढहा दिया जा सकता है, तो ऐतिहासिक इमारतों के साथ भी हो सकता है। बहुत दूर की बात नहीं है जब एक इमारत को ढहा दिया गया था। ऐतिहासिक इमारतों को खोद कर देखने वाले, उनकी ईंट खिसका कर देखने वाले काफी सभ्य हैं।
गनीमत है कि ये लोग उस इमारत को ढहाने के लिए जमा नहीं हुए, वरना तो इनका सारा अनुभव ढहाने का ही है, खोदने का अनुभव तो है ही। एक मुद्दे को लेकर 25 साल काट देने वाले लोग अब 5 मिनट में उस तरह के 50 मुद्दे पैदा कर डालते हैं और गोदी मीडिया के जरिए घर घर पहुंचा देते हैं। उन्हें दावा करने और हंगामा करने से कोई नहीं रोक सकता। ऐसे लोगों को पता है कि जब जमीन के नीचे से कोयला, हीरा, तांबा, लोहा, यूरेनियम जैसे पदार्थ निकाले जा सकते हैं तो ऐतिहासिक इमारतों की खुदाई से भी कुछ ना कुछ निकलेगा। इन्हें मालूम है कि खुदाई से ही इतिहास के अवशेष निकलते हैं, शिलालेख और भग्नावशेष निकलते हैं, अस्थियां और बस्तियां निकलती है। जब पहले निकला है तो अब क्यों नहीं निकलेगा? इसलिए इस काम के लिए नए नए संगठन हर दिन निकलकर सामने आ रहे हैं। ऐसे लोग कहाँ से निकल आते हैं? ये सवाल उसी तरह बेतुका है कि कोयला कहाँ से निकल आता है। खदान काफी बड़ी है और ऐसे हीरो की कमी नहीं है। आपको जहां कहीं भी लगे कि यहाँ कुछ हो सकता है, खुदाई कर डालिए। खुदाई के दौरान कोई इमारत गिर जाए तो चिंता ना करें, 50-60 साल के लिए वहीं छोड़ दें और फिर उस जगह की खुदाई करें, वो इमारत भी निकल आएगी। मेरी मांग है कि नगर नगर में खुदाई जत्था बनाया जाए, जिसे अधिकार मिले कि जहां भी लगे कि जमीन के नीचे कुछ हो सकता है वहां खुदाई की जाए, ताकि ये शक दूर हो जाए कि जमीन के नीचे कुछ था। इस देश में इतनी अफवाहें फैल चुकी हैं कि उनकी पुष्टि के लिए खुदाई बहुत जरूरी है। तर्कों और संदर्भों से इतिहास का फैसला नहीं हो सकता। हाँ, खुदाई और कुदालों से होगा। आइए खोदने का अभियान शुरू करते हैं। जो जगह खुद चुकी है उसे भी खोद डालते हैं, जो नहीं खुदी है उसे खोदने के लिए बहस पैदा कर देते हैं। जमीन के नीचे कुछ है, इसका मतलब ही है कि दिमाग के भीतर कुछ नहीं है। रवीश कुमार ने तो अपने स्टाइल में बीजेपी नेता और भक्तों को रगड़ डाला। अब आप इस पर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।